प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इंडिया गेट पर महान स्वतंत्रता सेनानी netaji subhash chandra bose की प्रतिमा का आठ सितंबर को अनावरण किया। बोस की प्रतिमा उसी स्थान पर स्थापित की गई जहां इस साल की शुरुआत में पराक्रम दिवस यानी तेईस जनवरी के अवसर पर उनकी होलोग्राम की प्रतिमा लगाई गई थी। इस मौके पर पीएम मोदी ने जो भाषण दिया उसमें ज़्यादातर समय नेताजी का ही जिक्र करते रहे। ऐसे में सवाल होने लगे हैं कि क्या नेताजी की मूर्ति लगाकर बीजेपी अधूरे मिशन बंगाल को पूरा करना चाहती है, यानी जो जीत वो दो हज़ार इक्कीस के विधानसभा चुनाव में हासिल नहीं कर पाई उसे लोकसभा चुनाव में हासिल करना चाहती है। पश्चिम बंगाल की राजनीति को समझने वाले कुछ जानकार मानते हैं कि दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव को देखते हुए मिशन बंगाल को फतह करने के लिए बीजेपी ने अभी से तैयारी शुरू कर दी है। इसलिए सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा लगाकर बीजेपी बंगाल को यह संदेश देना चाहती है कि उनके विरासत और अस्मिता के संरक्षक वही है। तृणमूल कांग्रेस ये आरोप लगा रही है कि बीजेपी ने विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए पहले netaji subhash chandra bose की जयंती को पराक्रम दिवस के रूप में मनाने का स्टंट किया और अब अगले चुनाव की तैयारी है। बंगाल में netaji subhash chandra bose की लोकप्रियता किसी से छिपी नहीं है। बंगाल के वह गौरव माने जाते हैं। जानकार मानते हैं कि बंगाली गौरव के प्रतीक नेताजी की मूर्ति लगाकर बीजेपी बंगाल की जनता का ध्यान अपनी ओर खींचना चाहती है। यह गौर करने वाली बात है कि दिसंबर दो हज़ार बीस में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व भारती यूनिवर्सिटी के कार्यक्रम में रविंद्रनाथ टैगोर की जमकर तारीफ करते हुए उनका बंगाल कनेक्शन भी बताया था। बीजेपी का कहना है कि बंगाली गौरव के प्रतीक नेताजी देश की स्वाधीनता की लड़ाई को भारत से लेकर यूरोप की धरती तक लड़े, लेकिन उन्हें वो सम्मान नहीं मिला जिसके वे हकदार थे। ऐसे में पीएम मोदी नेताजी को उचित सम्मान देने की दिशा में ही काम कर रहे हैं। दो हज़ार सोलह के विधानसभा चुनाव में बीजेपी के प्रदर्शन की तुलना दो हज़ार इक्कीस के विधानसभा चुनाव से करें तो यह उसकी एक बड़ी जीत है। दो हज़ार सोलह में बीजेपी को केवल तीन सीटों पर जीत मिली थी और दो हज़ार इक्कीस के विधानसभा चुनाव में सतहत्तर सीटों पर जीत मिली। दो हज़ार सोलह के पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में बीजेपी का वोट शेयर लगभग दस फीसदी था। लिहाजा जानकार मानते हैं कि बीजेपी विधानसभा चुनाव में रह गई कमी को लोकसभा चुनाव में पूरा करना चाहती है। कहा यह भी जाने लगा है कि नेताजी को लेकर बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस में विरासत की जंग अभी और तेज होने वाली है। Times now Navbharat original की रिपोर्ट।